असलाम अलेकूं, आज मैं आपके सामने जर्दा पेश करने जा रहे हूं, जर्दा पकाने जा रहे हूं, जर्दा बहुती आसान, आसानी से पकाया जाता हूं, तब मैंने चावल को पहले उबाल दिया है, उबाल के छान कर एक बरतन में रख दिया है, अब इसके बाद मैं बर घी डालक दो इलाइची का दाना ót बगारूंगी दो इलाइची डालके इस टेल को गरम करने दिया गरम करने के बाद नहीं इस नहीं जी पिगल घैनल गया इलाइची का दाना लाल हो गया तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी के बढ़ार देखें, फोड़ा सा पानी के बढ़ार देखें, इसमें एक, दू, टीन, चाह, ताप, छे, शकर, शकर डाला मैंने, छे चम्मत, ये चाय की चम्मत, छे चम्मत शकर डाला है, और ये आठ दस काजू, बादाम, छे बादाम, आठ काजू, पिस्ता, कैश्यूनट, ये सब मैंने काट लिया था, अब इसी में मैं डाल दूँगे, और कुछ किश्मिस के दाने भी डाल दूँगे, और थोड़ा रं रंग लाल दूँगे, औरेंज कलर डाक, जर्दा औरेंज कलर का होता है, जर्दे में शकर की, एक चम्मत शकर डाल दो पेंगे शकर, देशिर कलर अच्छा हो गया, और गहरा रंग चाहिए, थोड़ा और रंग डाल देती हूं, ताकि रंग गहरा रहे, और मैं आब इसमें चाहल, मी लाति हूं कि अपाल को प्सुत रचे लगे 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 लाद कि अपाला कर दो कि अपाले कि अॉड़ के लादा लुटों कि अपाली, शकर पिखलने लगी है अब थोड़ा सा पाने लागे थोड़ा सा पाने डालकर इसको 10-15 मिनट के लिए दम पे रख देंगे धीमयाज पे दम पे रख देंगे बस जर्दा बहुत आसानी से पकाया जा सकता है अब दम पे रखने के बाद आपको खोल कर बताऊंगे रखने रखने खोल के लिए जर्दा चावल अब गल चुके है और तेल छोड़ रहा है मतब पूरा गल गया है चावल और शकर चलो हम गैस बंद कर देते हैं हमारा जर्दा तैयार हो गया इसको अब हम परोज सकते हैं इसको तीकी चीज़ों के साथ में मिठा दिया जाता है देखिए इतना खुब्सूरत आप मेरे आप इस चीज़ को खाईए पका कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेर कीजिए सुक्रिया